हेलो स्टूडेंट्स 12th क्लास की कमेस्ट्री में आपका स्वादत है हम लेसन पढ़ रहा है हेलो एलकेन और हेलो एरिन जो की हमारा दस्वाँ चेप्टर है और उसमें हमारा टॉम पे चल ला है हेलो एरिन की और इलेक्ट्रोंस नहीं प्रतिस्थापन अभिक्रिया है तो इलेक्ट्रोंस नहीं प्रतिस्थापन अभिक्रियाओं में नेक्स्ट जो हमारी अभिक्रिया है वो हो जाएगा हेडिंग की तोर पर नाइट्रिकरण नाइट्रिकरण इससे जस्त पहले हमने सलफोनिकन और क्लोरिमिकन पूरा किया था यानि कहने का है लोजनिकन और सलफोनिकन तो हम पूरा कर चुके हैं अब बारी है नाइट्रिकन की तो यह नाइट्रिकन हमारे हां तीन नमर पर लिखा जाए रहेगा तो नाइट्रिकन एक बात तुम्हें धर्म रखनी है जब भी नाम आए तो पहले तुम्हें HNO3 उसमें मिलाना है ठीक है ना और उसमें एरो पर याद रखना एरो पर आपके S plus 4 डालना होता है वो बार में डालना होता है जब भी nitrogen करवाएं तो हमें हमेशा HNO3 डालना होता है और जब सलफोनी करवाएं तो हमेशा S plus 4 डालना होता है अकेले वाला nitrogen करवाएं तो HNO3 के साथ S plus 4 की कुछ बूंदें डाली जाती है तो nitrogen में क्या होगा आप reaction के मद्ध में से और समझे पहले यह हम हेलो एरीन ले लेते हैं क्लोरोमेंजीन क्या है एक हेलो एरीन है और अब हम क्या करते हैं इसमें HNO3 डालते हैं और कौन से वाला संद्र वाला concentrate sandra HNO3 डाल देते हैं और फिर क्या करेंगे इन दोनों को आपस में मिला लें मिलाने के बाद कुछ समय पश्चार्थ कुछ बूंदें ऊपर से sandra espresso 4 की डाल देंगे किसकी concentrate, espresso 4, sulphuric अमल जिसे आप बोलते हो संद्र वाले की तो sandra HNO3 डालना है इसके साथ पहले mix दोनों को अच्छी तरह कर लेना है फिर ऊपर से कुछ बुंदे sandra espresso 4 की डालते हैं अब क्या होगा ध्यान देना ये तो हमने कुछ बुंदे डाली तो उत्प्रिलर का काम करेगा a channel the तो में फिए मैं स्अमू होगा तो चैनल ओड़मित पर इसकी पांस फिए इसकी यहां सीओ बाहर निकाल दोगी एक हम से एक यहां से ऑबाहर निकले तो ओ एक निकल गया है O, H निकलने के बाद में यहां क्या बचेगा? यहां आपके पास NO2 बचेगा एक H और एक O निकाल दोगे तो NO2 बचेगा देखना, अब यह NO2 क्या करेगा? NO2 जाकर कि इसकी और्थ और पहरा पोजिशन पर जुड़ेगा तो यह NO2 स्पोज किजी एक बार में बताता हूं कि इसकी और थो पोजिशन पर जुड़ रहा है तो यहां से H कम होगा एक यहां से H कम होगा वो और एक O और H यहां से अभी कम होगा था तो वो मिल करके S2 बला देगे यहां यहां NO2 बच जाएगा तो पहले में उत्पाद आपके सामने लिख रहा हूँ समझाने के लिए और आप ध्यान से देखना इंपोर्टेंट अभीक्रिया हैं और यह अग्जाम में पूछी जाती है ठीक है ना तो मैं दोनों आपकी ओर्थ हो और पैरा उत्पाद एक साथ इकट लिख देता हूँ एक बार और फिर मैं आपको समझाओंगा आप आप कहोगे कि यह जो अभीकर्म का काम कर रहा है और इसमें एक ह और निकाल दो कि बाहर तो नो बचेगा और यह नोटू में साब पलस वाला होता है कौन साबता है पलस वाला और यह नोटू इसकी और्थ प्रजिशन पर जा कर जुळेगा तो आप कहोगे कि यह हैंसे ह ऑ्ज बचा था और यहांसे जो ह ह निकला हे यहांनसे ओज Bच गया और अब यहांसे भी ह निकला और दोवारा एक और इसमेंसे और बच गय Chi enabled यहां Palak करना पड़ा हो कि दो बेंजिन बना वाल तभिट तो बनना प्रिक प्रकारं यह अब तुम्हें ये ढदा rabbits की यहां सियल और इन योट इसमें से आपर होते हैं सारे के सारी हैम फें़ोंगोर सब याप यहूटन पर्मुख मारीजातंता है तो यहां अब जो धलो डिसकर ध्यान देना यह थीर्ट में अरफु पर्वजिशन है हेलोग्त बने लिए पर बजह पड़ा है तो इसका संबाइम क्या लृथ नाइट्रो को रोविंजीन क्या लिखुआ ? और झों नाइट्रो mnie नाइट्रो बेंजी और तो नाइट्रो कलोरो बेंजी और अब यहां इस सेल समूग के और यह बिल्कुल पैरों में है तो क्या बोलोगे पैरा नाइट्रो कलोरो बेंजी यह इंका समन्य नाम बन गया और मैं आपको कई बहता चुका हूं जिन नामों में और जिखाब्न भार अमें होते हैं कभी और तो लिखाब्ल हों करते हें तो आप यहां 2 लगा लो 2S2O और यहां HNO3 पी 2 और यहां इस क्लोरो बेंजीन में भी 2 तो सारी अभीक्रिया बेलेंस हो जाएगी थीक ना तो अब आप क्या बहुत लोगी नाइट्रीकन करते से लिए जब क्लोरो बेंजीन का नाइट्रीकन सांद्र HNO3 और सांद्र S204 के साथ किया जाता है तो और्थो नाइट्रो क्लोरो बेंजीन और पैरा नाइट्रो क्लोरो बेंजीन बनती है और इनके आयोपेसी नाम को लिए देता हमें और मैंने अभी कहा कि यहां और्थो है वो NO2 कर ज तो आप बोलोगे CL को आप क्लोरो बहुते हो, क्लोरो में आपके एल्फाबेटिक के साब से C आता है, नाइट्रो को आप L-I-T-R-O नाइट्रो बहुते हो तो इसमें N आता है, तो पहले तो CL आएगा एल्फाबेटिक में तो पहले C आता है, N तो बाद में आता है, तो बोलो 2-9 वालटो सुनरी थुनाइट़ो बैंजीन क्या वो लोगि 1 पर क्लोरो तु पर नाइटो ओहें कौने मात्वालतो बैंजीन तो आप आयोह्पी सिप्ती में गोनोगे वान कBY वर अखिश्य तो नाइट्रो वह कं वनत्रो पूनाइट्रो बैंजेन 1- Galore, 2- Nitro- dolor, बेंजैन, इस इपर करट ये इसकारी पर इसलिद नाम लिखोगे तो यहहां कलोरो एक नंबर पर है, फिर दो नंबर खाली पोज़ेंट है, तीन नंबर भी खाली पोज़्स defenders है, चार नंबर पर N02 उड़ा हो आ है तो यह इनकी नाम होगे नीचे वाले और जस्ट उपर वाले ओर और पैरा वाले इनके सामन्य नाम है इलेक्ट्रोन इसने प्रतिस्थापन अभिक्रियाओं में आप लोग एक इंपोर्टेंट बात और धन में रखना कि आप देख रहे हों कि यहां यह एन ओर टू इस सील के का कि एक और तुम पर जोड़ रहा है और यहां यह एन ओर्डू इस सील के पेरा पने और के बसनाद तो ऐसा क्यों हो रहा माइनस के साथ जाकर जुड़ेगा तो यह खुद माइनस का है और माइनस के साथ जाकर जुड़ेगा और माइनस होता है तो यह किस से जाकर जुड़ रहा है माइनस से माइनस से अर्थात इलेक्ट्रोन से यानि यह इलेक्ट्रोन से जाकर सनेय कर रहा है तो यह खुद कौन व हेलोजन हमेशा ओर्थो और पैरा निर्दिस्ट कारी होते हैं यानि जब कोई है लोजन यहां बेंजिन बने के ऊपर रगा होता है तो वह लोजन क्या करता है किसी आने वाले समुं को उस बेंजिन के ओर्थो या पैरा पूजिश्ट पर दखेल देता है सारे एलोजन यह होते हैं हमेशा और्थो और पैरा निर्दिष्ट कारी यानि आने वाले किसी अपने समू को अपने पास नहें जोड़कर और्थो और पैरा पोजिशन पर दखेल देते हैं यह क्या करें यहां से आए इसके सा जुड़ने के लिए तो क्या करेंगा इस और्थो पर द्खेल करेंगा और पैरा इसमें सम्मीटि पाई जाए जाए थी है प्रस्ट पूछे क्यों स्थाई होते हैं इसलिए किसी अन्य उत्पार की तुलना में पैरा उत्पार हमेसा स्थाई होता है तो फिर अब क्या करेगा यह और इस आने वाले नोटु को और तो पैरा इसको दखिल देगा और यह पैरा पर जोड़ जाएगा तो इसका आर्थ यह हुआ एनोटु खुद और थो और पैरा पर जाकर नहीं जुड़ा है बलकि इस सील ने क्या किया इस एनोटु को निर्देशित किया है कि आप और थो या पैरा पोजिश्ट पर जाकर जुड़ो तो सील कौन हुआ उपर लगावा सील कौन हुआ उपर प्रभाव ने की कारण और जो आपके इलेक्ट्रोंस नहीं है वह उर्थ और पैरास्थिती पर आगर जुरते हैं फ्रीडेल क्राफ्ट अभिक्रिया जो की चार नमर पर आती है फ्रीडेल क्राफ्ट अभिक्रिया और नाम वाली रियक्षन है और इंपोर्टेंट है याद और अक्सर प्रिक्षा पुछी जाती है तो फ्रीडेल क्राफ्ट अभिक्रिया आप ध्यान दिना दो प्रकायपी होती है एक होती है फ्रीडेल क्राफ्ट एल के लिकरन और दूसरी होती है फ्रीडेल क्राफ्ट एसी लिकरन तो पहले हम यहां जो पढ़ेंगे वो है प्रिक्ष्ण पूछ ही जाती हैं तो फ्रिल्ग्राफ्ट एल की लिकर रिक्षण लिख़ा हूं पहले समझाने के लिए आप यहां ऐरील हैलाइट के रूप में क्लोरोबेंजिन लए दीजिए क्लोरोबेंजिन आपने यहां ले दी और अब आप क्या करों इंग इसमें क्लोरो मेथे से दीडियों कि अम्मेथिल कलोराइट भी कहते हो तो इसकी रेक्शन करवा दीजी लेकिन इन अभिग्रियां में के विस्षिस्त पदार्थ काम में लेते हैं उत्प्रेर के रूप में और वो होता है निर्जल एल-C-L-3 एलुमीनियम क्लोराइड निर्जल एलुमीनियम क्लोराइड आपको इसमें डालना है तो क्या होगा और तो स्थेम लगाओगे वे इंचिनिवल एक पर और इसकी और तो और मेटा पोजिशन पर देखना और तो पोजिशन पर पहले और यहां से CS3 जोग जाएगा और तो पर CS3 जोग जाएगा ठीक है न उसके बार में फिर आप ध्यान देना इसमें क्या होगा यहां से यह सियल बच्चा यहां से एच निकला है उस एच के साथ बाहर हो जाएगा लेकिन मैं आपको बता चुका हूं कि सारे के सारे हेलोजन और और पैरा निर्दिष्ट कारी होते हैं तो यहां यह हेलोजन इस मैंतिल समों को और पैरा पूजिशन पर जोड़नेगा तो बाकी सीअल सेस बच जाएगा वह एच के साथ है और बाहर हो जाएगा तो यहां मैं 0x2 को बाहर कर देता हूं लेकिन अभी करने के लिए यहां निद् embracing वाले हैं तो पहले यां दो लगा देता हैं थीजिए यहां करने का दो Σे यह ने सीट के लिए रहा और तो पहले सिसे बड़ा लेक्टा दोंग detto आप यहां तो इसके बाद यह संत उलिता है तो आप क्या बोलोगे फिडल क्राफ्ट एलकिलिकर्ण में कि जब क्लोरोबेंजीन की अभीपरिया निर्जल एल-CN3 की उपस्तिती में और कलोरो मेधेन के साथ करवाई जाती है तो यह देखना क्या बनेगा यहां CN है और यह CS3 इस पर है तो इससे आप बोलोगे सामाने अकत्ति में और्थो कलोरो और्थो पर कोन है कलोरो यह मुख्य समून है और्थो पर यह कलोरो लगा र है अगर हम से पुछे कि इनके आप आयोपिय सी नाम लेखी तो आप क्या बोलोगे आप इसे बोलोगे वन कलोड टौ रोरो इली प्रणा कि मुंठा तो ल्ग में लोट वह प्रण नंग अरी पर टुन कोंन एक नियुक्त याद वन ख्लोरफ्विरूमेथिल बैंची तो यह व्लाफिए लगण हुआ अब बारी आती है व्लाफ्ट एस लीकडू कौनसी वानिकी एस लीकडू तो फ्लिट्राफ्ट एस सी लीकर्डू इंपोर्टैन्ट है और ध्यान में रखना वह फ्लिट्राफ्ड एस लीकर्ड़ में क्य कर देता हूं तेका ना आपके सामने आप लोगे यहां कलोरो मेथिल लेने की बजाए यानि कलोरो मेथिन लेने की बजाए आप एसी टिल कलोराइड लीजिए क्या बहुता हैं है निलजल ले यहां इन क्या आएगा वात है कि यहां इस पोजिशन पर क्या आएगा बाकी तो मो फो स्थी यहां एस सी बाहर गए वह की वह बात रहेगी। लेकिन यहां आएगा क्या वह ध्यांदेगा। CL हटेगा तो बख्या जाएगा। तो इस गौंड से यह CO और CH3 यह लग जाएगा। तो आप क्या लिखो हूए। आप यूँ इस प्रकार से लिखो गए। दिखेगे। जाहे तो इकठा लिखो आप COCS3 या फिर कार्बन के चार बंद दिखा करके लिखो ऐसे तो भी कोई दिखत नहीं है इसी प्रकार यहां इस पोजिशन पर आ जाएगा यूं आप यूं इसे ऐसे कर देना तो यह चाहिए कटने को COCS3 एक ही बात है तो यहां से अब जो यहां CL बचा था वो CL और यहां स ऐसे हते हो एच भाहार निकले हैं एक सियर की रूप में तो हम इसे बढ़ा लेंगे तो इसको दो कर लेंगे दो बढ़ा लेंगे और इससे फी दो कर देता हूं और इसको भी दो तो अब हमारे पास बंडया C ibl पहलु है। हमारे आपर आप पास आवगर कैसे प्राप्ट करोगे समय कर देजिए तो और थो कलोरो एसी तो फिनोल नहीं कह रहा हूं और भी ओन जो गोन तो ना ओंटो एसी टो फिनोल इसमें नोन ओन की लिए आता है चूंकि सिए ओन वाई ही पोजिश्ण है तों को इसमें शामिल किणगे तो 9 बगने यां तो और तो-कलो्रो souvent को वर स्थू क्षेटें परकाट यह मुसं हो जाएगा यह जाएगा पैरा कवलोरू कौन सार पैरा कलोरो एसीटो फिनोर यह पैरा कलोरो एसीटो फिनोर यह पैरा कलोरो एसीटो फिनोर हो जाएगा यह ओर्थो कलोरो एसीटो फिनोर हो जाएगा तो लेंगवेज की रूप में क्या लिखोगे एसी लिकर्ड यानि फ्रिडल क्राफ्ट एसी लिकर्ड कि जब कलो क्लोरो बेंजिन की अभिक्रिया निर्जल एलसील तरीकी उपस्तिती में एसी टिल कलोराइड के साथ करवाई जाती है तो और्थो कलोरो एसीटोफिनोन और पैरा कलोरो एसीटोफिनोन प्राप्त होते हैं